स्पेन पहुँच गई है फाइनल में यूएफए यूरो के और एक बस मैं भिड़ते से ही आप सबसे गुजारिश करूँगा कि LAMINE YAMAL को मेसी से कंपेयर ना करें अभी से। I think we are seeing something special. एक सुपरस्टार का जन्म हम देख रहे हैं अपनी आँखों के सामने होते हुए। जितने भी आप यंग प्लेयर्स की अभी बात करें, I think ये प्लेयर एक स्पेशल जगह होल्ड करता है। मैं किसी और प्लेयर का नाम नहीं लूँगा, बहुत सारे प्लेयर्स हैं, आपको भी पता है, मुझे भी पता है, बट आज जो हमने LAMINE YAMAL से देखा है, this is absolutely breathtaking, absolutely exceptional. एक 16 साल का बच्चा ऐसी फुटबॉल खेल सकता है, मतलब मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकता कि आज हमने क्या देखा है। I think जो यमाल की एबिलिटीज़ हैं वो तो एक तरफ हैं ही, मतलब हमने बहुत सारे प्लेयर्स देखे हैं जो ड्रिबल अच्छा करते हैं, एजिलिटी जिनकी अच्छी है, they have got a good shot on them, passing range बहुत अच्छी है। यमाल की फुटबॉल आईक्यू ऐसा लग ही नहीं रहा है कि ये 16 साल का कोई बच्चा खेल रहा है। 16 साल के लड़के का ऐसा फुटबॉल आईक्यू, ये टेस्टिमेंट है to La Masia and big big credits to जो भी कोचेज हैं और जिस तरीके का मैनेजमेंट और जिस तरीके से अकेडमी को ब्रॉटअप किया जाता है ला मासिया के, इससे पता चलता है कि बहुत यंग एज से जो फिलॉसफी है फुटबॉल की उससे बड़ा किया जाता है बच्चों को और सुपरस्टार्स बनाया जाता है। एंड I think कुछ स्पेशल ही देखा है आज हमने। मैं बस प्रार्थना करूंगा भगवान से कि जो दो तीन कारण होते हैं जो पोटेंशियल हमको यंगस्टर्स में दिखता है, जिनके कारण, जिनके कारणों की वजह से उनका करियर टेक ऑफ नहीं कर पाता है या उस मुकाम पे नहीं पहुंच पाते हैं जो हम सोचते हैं कि वो पहुंच जाएंगे। एक तो टेम्परामेंट ख़राब हो जाना, सक्सेस बहुत जल्दी चढ़ जाती है यंगस्टर्स के, और आजकल आप देखते हैं कितनी ज़्यादा चकाचौंध है फुटबॉल के बाहर भी ऑफ the field, तो उस चीज़ से बच के रहना है LAMINE YAMAL को, इंजरीज नहीं हो, एंड I just hope कि करियर चॉइसेस ठीक हो। मतलब अगर बारसा में रहना है तो बारसा में ही रहें, अगर बारसा मान लीजिए नहीं उनको अच्छी अपॉर्चुनिटी दे पाता तो जिस भी क्लब में जाएं वो अच्छा डिसीजन हो। तो दो तीन हमने देखे हैं कारण हो जाते हैं प्लेयर्स के करियर डेवलप नहीं होने के। I just hope इनमें से कोई भी चीज़ नहीं हो LAMINE YAMAL के साथ। बहुत बहुत बढ़िया प्लेयर एंड इमोशंस जो हैं बहुत ज़्यादा मतलब आगे आ जाते हैं LAMINE YAMAL को खेलता देखते हुए। बहुत प्यारा फुटबॉलर, बहुत ही एक्सेप्शनल फुटबॉलर। बट यहाँ पे मैं अगर LAMINE YAMAL की ही सिर्फ तारीफ करूंगा तो थोड़ा इनजस्टिस हो जाएगा। लुइस डेला फोंटे के साथ बिल्कुल भी मतलब किसी ने भी नहीं सोचा था कि इस तरीके की फुटबॉल डेला फोंटे खिलाएंगे स्पेन को। एक तरफा जो है स्पेन बेस्ट टीम रही है इस टूर्नामेंट की, और जिस तरीके से रोल क्लैरिटी हमको देखने को मिली है, सारे प्लेयर्स इतनी ज़्यादा हाई इंटेंसिटी से खेल रहे हैं, सबसे ज़्यादा इंटेंस फुटबॉल खेली है स्पेन ने। जो भी प्लेयर्स हैं, चाहे वो फाबियन रुइज हो, रॉड्री हो, यमाल की हमने बात की, निको विलियम्स, मोराटा ने स्टेप अप किया है इस टूर्नामेंट में ज़बरदस्त तरीके से। आज ले नॉर्मंड और कार्वाहाल अवेलेबल नहीं थे तो हेसुस नवास और नाचो खेले उनकी एब्सेंस में। लपोर्ट का टूर्नामेंट बहुत अच्छा गया। Cucurella has been one of the most impressive players अगर हम बात करें जिस तरीके से वो खेल रहे हैं। ग्रिमाल्डो नेल्ड ऑन स्टार्टर लग, लग रहे थे, लेकिन कुकुरेया ने हम सबको बहुत अच्छे से सरप्राइज किया। तो इसका श्रेय पूरा मैनेजर को जाता है, जिस तरीके से डेला फुएंटे ने ड्रिल किया है स्पेनिश स्क्वाड को। और फर्क नहीं पड़ता कौन प्लेयर आ रहा है कौन प्लेयर जा रहा है। ऑफ the bench से भी आप देखेंगे डैनी ऑल्मो ने जिस तरीके से रिप्लेस किया है पेड्री को I think Pedri अगर फिट होते तो वो स्टार्ट कर रहे थे डैनी ऑल्मो आके एक नया डायमेंशन दे दिया। पेड्री आपको more of a controller more of a जो टेंपो कंट्रोलर होते हैं, जिस तरीके से वो कंट्रोल करते हैं पेस गेम का या क्रिएटिविटी दिखाते हैं, उस तरीके के प्लेयर है। डैनी ऑल्मो आते हैं डायरेक्ट हो जाते हैं एक्सप्लोजिव हो जाते हैं रूथलेसनेस दिखाते हैं, ज़्यादा गोल स्कोर करते हुए दिख रही है आपको स्पेन डैनी ऑल्मो की वजह से। बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन स्पेनिश स्क्वाड है ये और सुपरस्टार्स एज सच आप कहेंगे कि बहुत सारे कोई नहीं है, यंगस्टर्स हैं और बहुत सारे यूटिलिटी प्लेयर्स हैं और रिलायबल प्लेयर्स हैं। एक दो प्लेयर्स को छोड़ के मे बी रॉड्री आप कहेंगे कि एक सुपरस्टार है या पेड्री आप कह सकते हैं, बाकी बाकी यमाल एक यंगस्टर, निको विलियम्स एक यंगस्टर, मोराटा का हिट एंड मिस रहा है करियर अभी तक, लेकिन स्टेप अप किया उन्होंने स्पेन के लिए, कप्तान है। बेन से भी जो प्लेयर्स आते हैं, मिकेल मेरिनो आते हैं तो कोई कमी लगती ही नहीं है स्पेन में। आज मैं कहूँगा कि गेम प्लान एकदम सही था। पहला गोल कंसीड किया उन्होंने, फ्रांस ने शुरुआत बहुत अच्छी की, राइट साइड को टारगेट किया स्पेन को, जहां मुझे लगता है कि उनकी थोड़ी सी वीकनेस दिख रही थी। आज एम्बापे थोड़ा ठीक खेल रहे थे, फर्स्ट हाफ बहुत ओपन चल रहा था, लेकिन जिस तरीके से यमाल ने वो गोल मारा, और यमाल की तो मैंने तारीफ करी दी शुरू में, गेम स्टेट चेंज हो गया, स्पिरिट्स लिफ्ट हो गई स्पेन की, मैच में वो वापस आ गए। और उसके बाद जब दूसरा गोल स्कोर किया है, there was no coming back for France. Second half में मैं फ्रांस से बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ, जिस तरीके से फ्रांस ने अर्जेंसी नहीं दिखाई, ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वो गेम में पीछे हैं या वो जीतने की कोशिश कर रहे हैं, कमबैक वो करना चाहते हैं। It was a very disappointing performance for from France. Spain ने भांप लिया कि उनको ज़्यादा एक्सपेंसिव होने की ज़रूरत नहीं है, उन्होंने कंट्रोल किया प्रोफेशनली, एक गेम को सी आउट किया उन्होंने। Brilliant game management again by de la Fuente. इस बार विलियम्स और यमाल को हमने ज़्यादा मिनट्स खेलते हुए देखा, और जिस तरीके से उन्होंने बाद में सब्सटीट्यूशंस किए, ज़ुबिमेंडी को लेके आए, मिकेल मेरिनो को लेके आए, काबिल तारीफ़ मैन मैनेजमेंट उनका, और बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस, और स्पेन ने राइटफुली सो अपनी जगह बना ली है फाइनल में। और मैं कहूँगा कि 80% ऑफ the game Spain ने कंट्रोल किया है, भले ही स्कोर लाइन क्लोज लग रही हो आपको, लेकिन second half was a disappointing performance from France और बहुत ही ज़्यादा control display by Spain, deserving finalist of UEFA Euro 2024। दूसरी तरफ अर्जेंटीना ने कोपा अमेरिका के फाइनल में जगह बना ली है, कनाडा को टू नील से हरा दिया। एक रूटीन परफॉर्मेंस, ज़्यादा कुछ हमको देखने को नहीं मिला मैच में। आप कहेंगे कि डिफेंसिवली अर्जेंटीना थोड़ी सी एक्सपोज लग रही थी पिछले कुछ मैचेस में, बट इस मैच में उनका काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस था, बेटर लगे पिछले कुछ मैचेस से। Poor performance by Canada final third में, बट पहला एवर कोपा अमेरिका का अपीयरेंस कनाडा का, उसमें सेमीफाइनल तक पहुंच गए, तो I think they have punched above their weight. Professional performance Argentina का ज़्यादा कुछ एक्सेप्शनल हमको देखने को नहीं मिला। Rodrigo De Paul was absolutely brilliant, Enzo का असिस्ट, मेसी का गोल, मेसी का गोल आ गया फाइनली, <laughs> वॉल कर्स टूट चुका है।
टू नील से एक रूटीन विन और जगह बना ली है कोपा अमेरिका में अर्जेंटीना ने। तो बस उसके बारे में तो इतना ही बोलूँगा but LAMINE YAMAL Spain and this whole Spain team is brilliant to watch और अभी भी भरोसा बाकी है फुटबॉल में कि सिर्फ प्रैग्मेटिज्म और हराम बॉल से ही नहीं फुटबॉल खेली जाती या टूर्नामेंट्स जीते जाते हैं। अगर आप ब्रेव हैं, एक्सपेंसिव हैं और एक अच्छी ब्रांड ऑफ फुटबॉल आप खेल रहे हैं तो आप इंजॉयबल भी हैं देखने में, साथ साथ आप मैचेस भी जीतते हैं और स्पेन उस चीज़ का उदाहरण है। अब स्पेन किससे खेलेगी, नेदरलैंड से इंग्लैंड, वो आज हमको शाम को पता चलेगा। तो शाम को मिलते हैं आपसे। And who do you think will win in Netherlands versus England और स्पेन से किसका मुकाबला होगा? And do you really think कि जो भी स्पेन से खेलेगी actually they have a chance? I feel Spain have it covered, मतलब वन ऑफ फाइनल में कुछ भी हो सकता है, बट I feel Spain जीत जाएगी। आपकी क्या राय है? Please do let me know in the comment section. मिलता हूँ आपसे रात को, जब तक ध्यान रखिए अपना, टेक केयर एंड पीस।